ओके, ठीक है। गुड मॉर्निंग बच्चों, good morning all officers, teachers. आज के इस ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको समुच्चय इस टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे। समुच्चय के प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह एक से प्रश्न क्रमांक एक और दो, इस पर हम चर्चा करेंगे। जो भी सवाल है इसको हम हल करने का प्रयत्न करेंगे। और मैं लोकेश सर आज आपको इस समुच्चय के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ, प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह एक के बारे में, ठीक है, जिसमें प्रश्न क्रमांक एक और प्रश्न क्रमांक दो, इस तरह से दो प्रश्नों के बारे में हम चर्चा करेंगे। बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि समुच्चय पढ़ने से पहले बहुत सारी जो जानकारियां हैं वो आपको पिछले लेक्चर में दे दिया गया है कि किस तरह से समुच्चय हल करने से पहले कौन-कौन सी जानकारियां हमें होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो संख्याओं के जो प्रकार होते हैं, जैसे कि सम संख्या, विषम संख्या, पूर्ण संख्या, प्राकृत संख्या, पूर्णांक संख्या, इस प्रकार से जो संख्याओं के प्रकार हैं इसकी जानकारी हमें संख्याओं के प्रकार नहीं कर। तो चलो मैं आपके सामने, हेलो सर, हेलो, दिखाई दे रहा है ना सभी को? ओके, चलिए ठीक है। क्या है तो जिस समूह के जा सकता है उन में यदि हम ऐसे भी कर सकते हैं कि तो वस्तुओं के समूह को समुच्चय कहते हैं, ठीक है। तो अभी समुच्चय के बाद में और बहुत सी जानकारियां हैं, जैसे घटक किसे कहते हैं, समुच्चय लिखने की पद्धतियां क्या है, समुच्चय के प्रकार, सभी जानकारी आपको पहले ही दिया जा चुका है। जो प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह है एक है समुच्चय में, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है हम यह जो स्टेट वाइड क्लास है वो ले रहे हैं गणित भाग एक से, और प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह से प्रश्न क्रमांक एक और दो से हम जानकारी लेंगे। तो पहला प्रश्न यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऑलरेडी मैंने पहले से लिखा हुआ है।
विकल्प चुनकर लिखो। ये पूछा गया है। इस सवाल का जवाब ये चार लिखा है कि समुच्चय m बराबर उसके जो घटक है एक दो तीन, सॉरी एक तीन और पांच, ठीक है। तो ये यहाँ पर तीन घटक है समुच्चय m के, और n यह समुच्चय जो लिखा हुआ है यहाँ पर दो चार छः इनके घटक है, समुच्चय n के जो घटक है दो चार छः। तो m समुच्चय m और यहाँ पे n, मतलब इसको हम ऐसे पढ़ेंगे समुच्चय m प्रतिच्छेद n समुच्चय n, इस प्रकार से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर समुच्चय m प्रतिच्छेद n यहाँ पर लिखा हुआ है, इस ये क्या आएगा यहाँ पर ये सवाल पूछा गया है। तो अभी यहाँ पर चार ऑप्शन है, समुच्चय A और समुच्चय B, समुच्चय C और समुच्चय D। तो हम सबसे पहले ये जो आ, हम एक वेन आकृति के द्वारा या हम जैसे हम कहेंगे कि प्रति दो समुच्चयों का प्रतिच्छेदन जो उसकी परिभाषा है, वो परिभाषा क्या है, दो या दो से अधिक जो समुच्चय होते हैं उन समुच्चयों में दोनों, जैसे दो समुच्चयों के बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पर M और N, इन दोनों समूहों में समान घटक क्या है, दोनों में आपको क्या समान दिखाई दे रहा है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर समुच्चय M के जो घटक है वो एक तीन पांच है और समुच्चय N के जो घटक है दो चार है। तो इस प्रकार से यहाँ पर दोनों घटकों को देखने पर हमें ये आ, समझ में आता है कि यहाँ पर कोई समान घटक नहीं है। इसका मतलब अब समान घटक नहीं है तो हम M प्रतिच्छेदन N का जो समुच्चय बनाएंगे वो कैसे बनेगा, वो कैसे बनेगा, रिक्त बनेगा। रिक्त यानी कि यहाँ पर जो C वाला ऑप्शन है फाई करके, वो फाई ऑप्शन हम यहाँ पर लिखेंगे। तो हमारा सही आंसर जो है वो सी ऑप्शन है। अक्सर जो पर्यायी प्रश्न होते हैं ये एक मार्क्स, तो आपको इसमें समझना है कि चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को आपको सही पर्याय पर चिन्ह लगाना है या उसका उत्तर के रूप में लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरा सवाल यहाँ पर पूछा गया है कि समुच्चय P बराबर धनु कोष्टक हम देख रहे हैं यहाँ पर x ऐसा है कि x को कोई विषम प्राकृतिक संख्या, फिर उसके बाद में कॉमा दिया गया है, फिर एक से एक जो है यहाँ पर जो x जो लिखा है, जो इस यहाँ पे जो समुच्चय P के जो घटक होंगे उस घटक का जो प्रतिनिधित्व करेगा वो x करेगा। तो x जो है वो एक से बड़ा होना चाहिए और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि पांच से छोटा या फिर पांच के बराबर। ये वाला जो चिन्ह यहाँ पर दिया गया है ना, ऐसा छोटा और बराबर, मतलब या तो आप छोटा ले सकते हैं या फिर पाँच के बराबर ले सकते हैं। तो अभी आपको पता है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि संख्याओं के प्रकार के बारे में हमें पता होना चाहिए। तो प्राकृत संख्या किसे कहते हैं? प्राकृत संख्या जिस संख्या की शुरुआत एक से लेकर अनंत तक के होती है, हम उसको क्या कहेंगे? प्राकृत संख्या। लेकिन यहाँ पर विषम प्राकृत संख्या लिखा हुआ है, विषम प्राकृत संख्या लिखा हुआ है। तो विषम का मतलब होता है जिसको दो से पूर्ण रूप से भाग नहीं जाता, उस संख्या को हम विषम संख्या कहते हैं। जैसे कि वन है, थ्री है, फाइव है, सेवन है, नाइन है, इलेवन है, आगे इलेवन है यहाँ पर, या आगे अनंत तक। ये संख्याएं, इन संख्याओं को हम विषम संख्या कहते हैं। ठीक है, तो ये विषम है। तो यहाँ पर हमारा जो कंडीशन लिखा हुआ है समुच्चय पी के लिए, वो क्या लिखा हुआ है? बड़ा होना चाहिए x का मान एक से बड़ा और पांच से छोटा या पांच के बराबर। तो अभी हम यहाँ पर देखते हैं कि एक से बड़ा क्या है विषम संख्या, दो तो नहीं, दो जो है वो सम संख्या है, इसलिए हम दो को नहीं लेंगे। उसके बाद उस एक से क्या है, तीन है, तीन को ले लिया। फिर उसके बाद में पाँच, पाँच से छोटी संख्या है चार है, बट वो चार जो है वो सम संख्या है, विषम संख्या नहीं है, तो इसको हम उसके बाद में पाँच आता है, क्योंकि यहाँ पर बराबर का भी दिया गया है तो हम पाँच के बराबर भी ले सकते हैं, तो दूसरी संख्या यहाँ पर आएगी पाँच। तो ठीक है, तो इस प्रकार से ये हमारे मतलब दो के लिए बनते हैं। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही है, यहाँ पे डी ऑप्शन, आपको डी ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस प्रकार से आपको जो समुच्चय के लिए जानकारी है और उसके आधार पर आपको हल करना है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न क्रमांक पहला प्रश्न। यहाँ पर तीसरा प्रश्न लिखा हुआ है, समुच्चय P बराबर एक दो, फिर उसके बाद में डॉट डॉट लिखा हुआ है, फिर दस लिखा हुआ है, देख सकते हैं। फिर यहाँ पर सवाल पूछा गया है किस प्रकार का समुच्चय है। ऑप्शन में दिया गया है पहला रिक्त समुच्चय है क्या, दूसरा ऑप्शन दिया है अनंत समुच्चय है क्या, तीसरा ऑप्शन दिया गया है सीमित समुच्चय है क्या, चौथा ऑप्शन दिया गया है इनमें से कोई भी नहीं। अभी आपको जो समुच्चय के जो प्रकार है वो आपको पता ही है कि समुच्चय के चार प्रकार हमने देखा था, एकल समुच्चय, फिर रिक्त समुच्चय, फिर उसके बाद में सीमित समुच्चय और असीमित समुच्चय, यहाँ पर अनंत जो लिखा हुआ है वो असीमित भी उसको हम कह सकते हैं। तो इस प्रकार से चार प्रकार समुच्चय के हैं। तो इनमें से कौन सा है? तो अभी यहाँ पर रिक्त तो नहीं बोल सकते हम इसको, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी घटक लिखे गए हैं। उसके बाद में अनंत भी नहीं कह सकते, क्योंकि आगे ये यहाँ पर दस पे आकर रुका हुआ है। यहाँ पे जो घटक घटक जो है वो दस पे आकर रुका हुआ है, तो इसको हम अनंत समुच्चय भी नहीं कहेंगे। उसके बाद में सी ऑप्शन दिया है कि सीमित समुच्चय लिखा हुआ है। तो आप देख ही रहे हो यहाँ पर वन टू के बाद में डॉट डॉट दिया है, तो कोई कोई संख्या है यहाँ पर आएगी, मतलब दो के बाद में तीन चार पाँच छः सात आठ नौ तक के यहाँ पर आएगा और उसके बाद दस पे यहाँ पर क्लोज हो रहा है, तो ये सीमित समुच्चय कहलाएगा। तो इस प्रकार से आपको जो स, आपके समुच्चय में जो पिछले लेक्चर में आपको बताया गया है कि समुच्चयों के प्रकार, तो उस पर आधारित ये प्रश्न है। तो इसका सही ऑप्शन जो सी ऑप्शन है उसको आपको क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद में अगला सवाल हम देखते हैं। यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक पहले का चौथा, यहाँ पर आप देख सकते हैं समुच्चय एम संघ, ये जो चिन्ह है ये संघ का है और आपको दो जो संक्रियाएं पढ़ाई गई है, पढ़ाया गया है, दो समुच्चयों का संघ, ये जो संक्रिया है इस संक्रियाओं के बारे में आपको जानकारी है। तो ये जो चिन्ह है ये उल्टा यू कहेंगे, लेकिन ये यू नहीं है, ये यहाँ पर संघ के रूप में है। और संघ का संघ की जो परिभाषा है, दो समुच्चयों के संघ की परिभाषा जो है उसमें हम देखेंगे कि दो समुच्चय, कोई भी दो समुच्चय, उनके दोनों ही समुच्चयों के सभी घटकों का समावेश जिस समु जिस समुच्चय में होता है उसको समु संघ समुच्चय कहते हैं। तो यहाँ पर समुच्चय एम संघ संघ समुच्चय एन, मतलब एन के साथ में यहाँ पे संघ हो रहा है, ठीक है, मतलब इसके सभी घटक। तो यहाँ पर घटकों के ये दिए गए हैं, कौन कौन से घटक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः घटक है और छः, एक से लेकर छः तक के यहाँ पर नंबर भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर उसी चीज को कि एम के घटक कौन कौन से, यहाँ पर लिखा गया है वन टू और फोर, ठीक है। तो तीन घटक है यहाँ पर हम देख सकते हैं वन टू और फोर। इसका मतलब बचा हुआ जो घटक है वो एन पे जाएगा, तीन पाँच और छः। तो आप ऑप्शन में देख सकते हो कि यहाँ पर तीन पाँच छः कहाँ पर दिखाई दिया दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पर, मतलब ऑप्शन बी पे घटक दिखा है तीन चार पाँच छः। अब मैंने यहाँ राउंड किया है समुच्चय एन के लिए तीन पाँच और छः, पर यहाँ चार भी है। तो आपको पता ही है कि सूची पद्धति में लिखते समय कोई भी अगर घटक दोबारा लिखा गया है, दो बार लिखा गया है या तीन बार लिखा गया हो, तो उसको सिर्फ एक ही बार लिखना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन बी आएगा और ऑप्शन बी पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद अगला सवाल हम देखते हैं। यहाँ पर यहाँ पर पांचवा प्रश्न है, पहले प्रश्न क्रमांक पहले का पांचवा, यदि समुच्चय P यह उपसमुच्चय है समुच्चय M का, तो निम्नलिखित में से समुच्चय P प्रतिच्छेदन ब्रैकेट में लिखा है P संग M कौन सा है। यहाँ पर पूछा गया है कि यदि समुच्चय P यह समुच्चय M का उपसमुच्चय है तो निम्नलिखित में से समुच्चय P, यहाँ पर हमको इस पर फोकस करना है, क्या क्या लिखा हुआ है कि P प्रतिच्छेदन, यहाँ पे ऑलरेडी P संग M दिया गया है और आपको पता है कि अगर जैसे मान के चलो मैं P समुच्चय P के P का एक घटक लेता हूँ, सपोज मैंने दो ले लिया, ठीक है, और समुच्चय M का मैंने घटक ले लिया यहाँ पर एक दो तीन ले लिया, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं अभी उपसमुच्चय के लिए जो हमारी कंडीशन है वो क्या आ, क्या है कि समुच्चय P जो है वो उपसमुच्चय है समुच्चय M का, मतलब समुच्चय M M का एक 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 भी घटक यदि समुच्चय P में है तो उसका मतलब ये P समुच्चय P जो है समुच्चय M का उपसमुच्चय कहलाएगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं समुच्चय M के जो घटक है एक दो तीन, उसमें से एक घटक समुच्चय P में है। अब इसको दोनों को यदि हम लेते हैं तो इसका मतलब क्या होगा, संघ के रूप में यदि लेते हैं, P संग M के रूप में लेते हैं तो क्या होगा, यहाँ पर वन टू थ्री ही आएगा। अब यहाँ पे अगर वन टू थ्री आ गया और प्रतिच्छेदन, तो प्रतिच्छेदन में सामान्य घटक, अब समुच्चय P में और समुच्चय M में जो सामान्य घटक है, मतलब जो कॉमन है, ये दोनों ही समुच्चय में जो कॉमन जो घटक है उसको हम प्रतिच्छेदन के रूप में लेंगे। इसका मतलब समुच्चय P ही आएगा। इसका आंसर जो आएगा, क्योंकि समुच्चय P में एक ही घटक है और वो है दो, तो यहाँ पर आपको समुच्चय जो A है उस पर आपको टिक करना होगा और समुच्चय P को सही पर्याय चुनना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा पांचवा प्रश्न हुआ। उसके बाद देखते हैं छठा प्रश्न। ठीक है, अभी यहाँ पर छठा प्रश्न लिखा हुआ है कि आ, ऐसा है यहाँ पर छठा प्रश्न, निम्नलिखित में से रिक्त समुच्चय कौन रिक्त समुच्चय कौन सा है। अब रिक्त समुच्चय का मतलब आप सभी को पता है समुच्चय पी ले लेते हैं। अब इसमें मान के चलो समुच्चय, इसका रिक्त समुच्चय यानी इस, इसमें कोई भी घटक ना हो, तो इसके लिए रिक्त समुच्चय के लिए हम फाई के रूप में ऐसे दर्शा सकते हैं, या फिर न लिखते हुए भी हम इस धनु कोष्टक के अंदर कोई घटक न लिखते हुए भी हम शो कर सकते हैं। तो इस प्रकार से रिक्त समुच्चय, तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है उस ऑप्शन को हमें समझना जरूरी है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में क्या लिखा गया है, समांतर रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु, और दूसरा ऑप्शन जो बी दिया है वो लिखा है सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय। उसके बाद में सी ऑप्शन लिखा है कि 30 दिन से कम दिनों वाले अंग्रेजी महीनों का समुच्चय, और डी ऑप्शन लिखा है कि पी धनुकोष्ठ समुच्चय पी धनु कोष्टक में x ऐसा है कि x यह घटक है, घटक है इंटीगर नंबर का, इंटीगर नंबर का मतलब होता है पूर्णांक संख्या, ठीक है। अब यहाँ पे माइनस वन से बड़ा है x, फिर x से बड़ा है एक, तो यहाँ पर हम इसको बारी बारी से पहले हम समझ लेते हैं कि समुच्चय जो हमको जो ऑप्शन दिए गए हैं, तो ऑप्शन ए के बारे में समझते हैं, समांतर रेखाओं का प्रतिच्छेदन। तो आपको पता है कि दो समांतर रेखाएं जो होती है वो आपस में प्रतिच्छेदित नहीं करती है। तो यहाँ पर जो इसका घटक आएगा वो रिक्त आएगा, और यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से रिक्त समुच्चय कौन सा है, ठीक है। उसके बाद में दूसरा जो ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन बी, उसको समझ लेते हैं, सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय। अभी सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय का मतलब क्या है कि सम संख्या होनी चाहिए पर वह अभाज्य होनी चाहिए। तो अभाज्य का मतलब क्या है, जिस संख्या को स्वयं के अलावा एक या स्वयं के स्वयं के अलावा किसी दूसरी संख्या से भाग न जाता हो। तो सम संख्या में दो एक ऐसी संख्या है कि जिसको स्वयं के अलावा और एक के अलावा किसी संख्या से भाग नहीं जाता, और ये सम भी है इसीलिए। पर यहाँ पे हम अगर इसका समुच्चय बनाते हैं तो एक घटक यहाँ पे देखने को मिलता है, इसका मतलब ये क्या है, ये रिक्त नहीं है। उसके बाद में तीसरा ऑप्शन दिया गया है, तीस दिन से कम दिनों वाले अंग्रेजी महीनों का समुच्चय। तो अभी तीस दिन से कम वाला एक ही महीना है, कौन सा है, फरवरी का, जो अट्ठाईस का या तो फिर उनतीस का होता है। इसका मतलब यहाँ पर भी आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर इस समुच्चय में एक एक मतलब एक घटक दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये भी रिक्त समुच्चय नहीं है। लास्ट वाला ऑप्शन आपको मैं समझा देता हूँ। अभी आपको पता है समुच्चय लिखने की दो पद्धतियां हैं, एक सूची पद्धति और दूसरा गुणवर्णन पद्धति। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपके सामने समुच्चय पी का आ, के जो घटक के बारे में, वो गुणवर्णन पद्धति में, गुणवर्णन पद्धति ने गुणधर्म के आधार पर यहाँ पर लिखा हुआ है। अब x ऐसा है कि x ऐसा लिखा, ये इसलिए लिखा गया है कि x को यहाँ पे दर्शाया गया है, यह एक्स जो है यहाँ पे सारे जो घटक आएंगे उस सभी घटकों का प्रतिनिधित्व करेगा। ठीक है, अभी इंटीजर नंबर आपको पता है संख्या रेखा होती है, उस संख्या रेखा पर हम जो संख्या स्थापित करते हैं, है ना, यहाँ पर सेंटर पे हम इसको शून्य से दर्शाते हैं, दाहिनी दिशा की तरफ प्लस वन और बाईं दिशा की ओर हम माइनस वन माइनस टू इस प्रकार से हम दर्शाते हैं दर्शाते हैं। ठीक है, तो इस संख्या को कहते हैं पूर्णांक संख्या। अभी आप देखोगे कि हम दो से ऐसे आ रहे हैं तो ये इधर से संख्या छोटी होती जा रही, और ऐसा हम बढ़ते हैं बाएं से दाएं की ओर तो आप देखोगे कि संख्या बढ़ती जाती है। इसका मतलब माइनस टू से बड़ा माइनस वन है, माइनस वन से बड़ा जीरो है, जीरो से बड़ा वन है, वन से बड़ा टू है। ठीक है, तो यहाँ पे जो सवाल पूछा गया है माइनस वन, यहाँ पर देखें तो माइनस वन से एक्स बड़ा है, तो माइनस वन से बड़ा क्या है, जीरो। ठीक है, उसके बाद में यहाँ लिखा है एक से छोटा, एक से जो है वो एक से छोटा ऐसा लिखा हुआ है, तो एक से छोटी संख्या क्या है, शून्य, मतलब दोनों तरफ से यहाँ पर शून्य आ रहा है, तो यहाँ पर भी जो इसका समुच्चय बनेगा वो शून्य बनेगा। इसका मतलब ये भी रिक्त नहीं है। इसका मतलब पहला वाला जो ऑप्शन है समुच्चय, सॉरी जो ऑप्शन ए है समांतर रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु, ठीक है, जो फाइव मैंने लिखा है इसका मतलब दो समांतर रेखाएं आपस में प्रतिच्छेदित नहीं करती है, और वहां पे आप इसको फाई के रूप में दर्शा सकते हैं या फिर कोई घटक न लिख कर भी आप उसको दर्शा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह पहले का पहला प्रश्न हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। उसके बाद में दूसरा जो प्रश्न है लिखा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित उप प्रश्नों में दिए गए कथनों के लिए सही विकल्प चुने। ठीक है, चुनो। ठीक है, तो यहाँ पे पहला सवाल है दूस, दूसरे प्रश्न का पहला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा समूह समुच्चय है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन लिखा है इंद्रधनुष के रंगों का समुच्चय, दूसरा ऑप्शन दिया गया है विद्यालय प्रांगण के ऊंचे वृक्ष, और तीसरा ऑप्शन है गांव के धनाढ्य लोग, और चौथा ऑप्शन लिखा गया है बुक में सॉरी पुस्तक में दिए गए सरल प्रश्न। अभी आप देख सकते हैं बी वाला ऑप्शन मैं पहले एक्सप्लेन कर रहा हूं कि विद्यालय प्रांगण में ऊंचे वृक्ष, ठीक है, यहाँ पर ये समूह दिखाई नहीं देता है, स्पष्ट नहीं दिखाई देता है कि कौन कौन से वृक्ष, क्योंकि हम समुच्चय के लिए परिभाषा क्या है कि वो स्पष्ट रूप से क्या होने चाहिए, उसका उल्लेख होना चाहिए, परिभाषित होना चाहिए, और यहाँ पर सही और स्पष्ट रूप से उल्लेख नहीं है, इसलिए यहाँ पर हम इसको नहीं चुनेंगे। उसके बाद में गांव के धनाढ्य लोग, अब ये भी पता नहीं है कि कौन कौन लोग धनाढ्य है, ये भी यहाँ पर परिभाषित नहीं किया गया है। उसके बाद पुस्तक में दिए गए सरल प्रश्न, अब प्रश्न तो बहुत सारे दिए रहते हैं लेकिन सभी को एक जैसे ही सरल लगेंगे ऐसा नहीं है, किसी को कोई प्रश्न सरल लगेगा, किसी को कोई प्रश्न कठिन लगेगा, तो यहाँ पर भी ये स्पष्ट नहीं होता है। लेकिन इंद्रधनुष के रंगों का समुच्चय, अब इसमें आप देख सकते हैं कि इंद्रधनुष के सात रंग होते हैं। अगर उसको अगर बोला गया है रंगों का समुच्चय तो आप सात रंग को बोल सकते हैं। और इस प्रकार से जो इंद्रधनुष के सात रंगों का समुच्चय जो है ये समुच्चय के रूप में आएगा, समूह समुच्चय के रूप में आएगा। तो हम समुच्चय सॉरी ऑप्शन ए को हम क्या करेंगे, हम सही विकल्प के रूप में चुनेंगे। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर दूसरा सवाल यहाँ पर पूछा गया है, प्रश्न क्रमांक दूसरे का दूसरा, निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय एन प्रतिच्छेदन डब्ल्यू है। अब एन का मतलब क्या है, नेचुरल संख्या, और डब्ल्यू का मतलब क्या है, होल नंबर, है ना। तो नेचुरल संख्या को हम प्राकृत संख्या कहते हैं, ठीक है, और होल नंबर को कहते हैं पूर्ण संख्या। ठीक है, अब आपको पता है कि प्राकृत संख्या और प्राकृत संख्या किसे कहते हैं, तो जिस समुच्चय या संख्या समूह की शुरुआत एक से होती है या फिर जो एक से लेकर हम अनंत तक लिखते हैं उस संख्या से होती है तो हम उसको प्राकृत संख्या कहेंगे। और पूर्ण संख्या किसे कहेंगे, यानी कि होल नंबर जिस जिसमें जिस संख्या समूह में शून्य से शुरुआत होती हो उसको हम पूर्ण संख्या कहेंगे। तो दोनों का प्रतिच्छेदन, तो आप दोनों के प्रतिच्छेदन में देख सकते हैं कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन आएगा। तो आप दोनों के लिए जैसे यहाँ पर प्रतिच्छेदन में सिर्फ ये यहाँ पर जो पहला दिया गया है वन टू थ्री अनंत तक के, फिर उसके बाद में शून्य दिया गया है, तो शून्य जो है वो नेचुरल संख्या का घटक नहीं है, और ऑलरेडी यहाँ पर दूसरा वाला जो दिया गया है वो भी घटक नहीं है, और यहाँ पर रिक्त दिया गया है वो भी नहीं आएगा। इसका मतलब ऑप्शन ए जो है यही सही विकल्प है, और इस पर हम आ, सही पर्याय के रूप में इसे ही चुनेंगे, क्योंकि एक दो तीन और अनंत तक के लिखा है आगे, इसका मतलब प्राकृत संख्या में भी ये घटक समा समाविष्ट है और होल नंबर में भी यानी कि पूर्ण संख्या में भी ये पूरी तरह से समाविष्ट है। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर क्या करेंगे, प्रश्न क्रमांक दूसरे का दूसरा इसका ऑप्शन जो दिया गया है सही ऑप्शन वो ए है, उसको हम चुनेंगे। ठीक है, अभी यहाँ पर प्रश्न क्रमांक दूसरे का तीसरा वाला यहाँ पर लिखा है, यदि समुच्चय P बराबर धनु कोष्टक में x ऐसा है कि x यह इंडियन शब्द के अक्षर है, तो सूची विधि में समुच्चय P P कौन सा है, यहाँ पर लिखना है। तो अभी आपको पता है समुच्चय लिखने की दो पद्धतियां हैं।
दो पद्धतियां हैं। पहला है सूची पद्धति और दूसरा है गुणवर्णन पद्धति। ठीक है, तो इस प्रकार से दो पद्धति है। ऑलरेडी आपको जो समुच्चय पी लिखा गया है वो गुणवर्णन पद्धति के स्वरूप में लिखा गया है इंडियन, और आपको पता है यहाँ पे इंडियन इस शब्द, इस शब्द को हमें क्या करना है, सूची पद्धति में लिखना है। तो सूची पद्धति में लिखने के लिए जो हमारे इसके नियम है, मतलब रूल्स है, क्या क्या रूल्स है कि सबसे पहली बात तो घटकों को हम कॉमा देकर अलग-अलग लिखते हैं, और दूसरी जो बात है वो क्या है कि घटकों को हम स्मॉल लेटर में ही यूज करते हैं, ये भी आपको पता है। उसके बाद में जैसे यहाँ पर दोबारा आपको इसके पहले भी मैंने बताया है कि जो घटक दोबारा लिखा गया है, जैसे यहाँ पर आई यहाँ पर है, आई यहाँ पर है, एन यहाँ पर दो बार लिखा हुआ है, तो इन घटकों को छोड़कर मतलब एक बार लिखना है, मतलब दोबारा नहीं लिखना है। जो जो मैंने बताया आपको यहाँ पर आई और एन के बारे में, ये दो दो बार लिखा हुआ है तो इसको एक एक बार लिखना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं आई यहाँ लिखा हुआ है, फिर उसके बाद एन है, फिर उसके बाद डी है, फिर ए है। अब आप यहाँ देखेंगे कि आपको आई दोबारा लिखा हुआ नहीं दिख रहा है ना, और ना ही एन यहाँ पर दोबारा लिखा हुआ दिख रहा है। तो इस प्रकार से सही जो ऑप्शन है वो ऑप्शन बी रहेगा, बाकी के नहीं रहेंगे क्योंकि यहाँ ए नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पर डी नहीं लिखा हुआ है और यहाँ पर आई नहीं लिखा हुआ है। तो सही ऑप्शन हमारा बी होगा और हम बी को चुनेंगे। ठीक है, उसके बाद में आपको यहाँ पर जो प्रश्न क्रमांक दूसरे का जो चौथा है वो सवाल मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। यदि समुच्चय टी बराबर उसके घटक दिए गए हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, तथा अब इसको अलग किया, मुझे दूसरा जो समुच्चय है एम, इसके घटक दिए गए हैं तीन चार सात आठ। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो सवाल है तो समुच्चय टी संग एम, इसका मतलब संग का मतलब आपको पता है दोनों समुच्चयों का समावेश होना चाहिए तो वो संग समुच्चय कहलाएगा। तो दोनों समुच्चयों के घटक कौन कौन से हैं, एक दो तीन चार पाँच। और यहाँ पर हम देखते हैं कि समुच्चय एम के जो घटक है वो तीन चार सात आठ है। तो ये दोनों को हम क्या करेंगे, समावेश करेंगे। तो समावेश करेंगे तो यहाँ पर भी तीन दिखाई दे रहा है इस समुच्चय टी में, और समुच्चय एम में भी तीन दिखाई दे रहा है। समुच्चय टी में चार है लिखा हुआ और यहाँ पे समुच्चय चार एम में भी लिखा हुआ है, सॉरी घटक जो चार है वो समुच्चय एम में भी लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से आ, उनको लिखना है, लेकिन ये दो दोनों समुच्चय में लिखा गया है, इसलिए इसको एक ही बार लिखेंगे। तो अभी रहा कौन सा घटक, वन टू थ्री फोर फाइव, उसके बाद में ये दोनों को छोड़ देना है, हमने पहले ही लिखा है। उसके बाद में सात आठ। तो अब यहाँ पर देखना है कौन सा है यहाँ पे ऑप्शन, समुच्चय सॉरी ऑप्शन सी, इसमें लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर फाइव और सेवन एट। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन सही होगा और, और सी वाले ऑप्शन को हम क्या करेंगे, यहाँ पर सही विकल्प के रूप विकल्प के रूप में हम चुनेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से समुच्चय जो आ, मुझे जो टॉपिक दिया गया था प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह एक से, तो ये दोनों ही टॉपिक से जो आपको प्रश्न क्रमांक एक से और प्रश्न क्रमांक दो से जितने सारे यहाँ पर सवाल थे मैंने एक्सप्लेन करके आपको बताया है। यदि आपका आप लोगों के कुछ सवाल हो तो आप मुझसे शेयर कर सकते हैं। Thank you very much.
Moni Gupta.
Yes sir. Sir
हाँ बोलिए मोनी।
सर ये फिफ्थ वाला बताइए ना।
ये प्रश्न क्रमांक दूसरे का फिफ्थ वाला, सॉरी पहले का, आ, पहले का, ओके ओके ठीक है, एक सेकेंड।
ये नहीं सर पहले का फिफ्थ वाला। अरे
देखिए फिफ्थ में क्या पूछा गया है कि समुच्चय P यह उप समुच्चय है समुच्चय M का, ठीक है। तो समुच्चय P यह उप समुच्चय है समुच्चय M का, मतलब समुच्चय M का कोई एक न एक घटक किसमें समा किसमें समावेश है, समुच्चय P में, इसीलिए वो कहला रहा है। समझ में आ रहा है किसका उप समुच्चय है, समुच्चय M का। अब आगे जो सवाल पूछा गया है कि P प्रतिच्छेदन, फिर ब्रैकेट में लिखा गया है P संग M, ठीक है। तो P संग M यानी समुच्चय P के भी घटक और समुच्चय M के घटक। तो आपको उदाहरण के द्वारा मैंने समझाया ना, यदि समुच्चय P का घटक अगर दो है और समुच्चय M के घटक एक दो तीन है, तो ये दोनों ही मुझे दोनों ही घटकों को हम एक जगह अगर हम लिखते हैं तो संग बन जाएगा समुच्चय P और समुच्चय M का, वन टू थ्री, ठीक है। उसके बाद में अब हम प्रतिच्छेदन के रूप में लेते हैं, तो प्रतिच्छेदन का मतलब होता है समान समान घटक, दोनों समुच्चयों के समान घटक। तो समान घटक समुच्चय P में और संग वाले में, P संग M वाले इस समुच्चय में कौन से है सामान्य घटक? सामान्य घटक दो है, तो दो जो है वो समुच्चय P के ही घटक है, इसीलिए ऑप्शन ए जो है ये सही विकल्प होगा। ठीक है, कुछ पूछना है और? हेलो मोनी, क्लियर हुआ डाउट आपका? हेलो हेलो, सर आवाज आ रही है ना मेरी?
जी हाँ सर, आ रही है।
हाँ अ, सर और कोई सवाल पूछना चाहे तो?
हाँ निधि, अच्छा संध्या
यस सर।
पूछ लो बेटा।
सर प्रश्न संख्या छह का बताइए ना।
हाँ, क्वेश्चन नंबर
छः छः प्रश्न नंबर वन।
सिक्स, प्रश्न क्रमांक पहले वाला,
यस सर।
पहले का सिक्स्थ वाला ना? ओके ओके, एक सेकेंड जिगर, वो पेज दो, पेज जल्दी दो।
Yes sir.
हम्म, अ, छठा प्रश्न क्रमांक पहले का। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से रिक्त समुच्चय कौन सा है। अ, आपका नाम क्या है बेटा? निधि।
Sandhya Sonu sir.
संध्या सोनू, ओके ठीक है। संध्या, ये देखो यहाँ पे छठा जो प्रश्न लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से रिक्त समुच्चय कौन सा है, ठीक है। उसके ऑप्शन लिखे गए हैं समांतर रेखाओं का प्रतिच्छेदन, और दूसरा ऑप्शन लिखा है सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय। उसके बाद तीसरा ऑप्शन लिखा है तीस दिन से कम दिनों वाले अंग्रेजी महीनों का समुच्चय। उसके बाद समुच्चय डी लिखा है कि समुच्चय पी बराबर धनु कोष्टक में एक्स ऐसा है एक्स से बड़ा वन है, ठीक है, माइनस वन यह छोटा है एक्स से और एक्स छोटा है वन से, इस प्रकार से हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन लिखा हुआ है ए, समांतर रेखाओं का प्रतिच्छेदन बिंदु, तो यहाँ पे दो समांतर जो रेखाएं होती है वो आपस में प्रतिच्छेदित नहीं करती है, इसलिए यहाँ पर जो समुच्चय बनेगा वो रिक्त बनेगा, कोई घटक नहीं आएगा। दूसरा ऑप्शन दिया गया है कि सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय। अभाज्य संख्या यानी वह संख्या जिस संख्या को स्वयं के अलावा और एक के अलावा किसी संख्या से भाग नहीं जाता है। तो यहाँ पर हम सम लिखा हुआ है, सम का मतलब है दो। अगर हम चार को लेते हैं, चार भी सम संख्या है, लेकिन चार को एक से भी भाग जाता है, चार से भी जाता है, दो से भी भाग जाता है, तो इसका मतलब वो अभाज्य संख्याओं में नहीं गिना जाएगा। तो यहाँ पर दो जो है वो सम अभाज्य संख्या है, और यहाँ पर एक घटक यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे जो समुच्चय बन रहा है वो एक घटक इसमें आ रहा है, इसका मतलब ये रिक्त समुच्चय नहीं है। उसके बाद सी वाला ऑप्शन, तीस दिन से कम दिनों वाले अंग्रेजी महीनों का समुच्चय, तो इसमें आप देख सकते हैं बारह महीने होते हैं, बारह में कोई महीने का तीस दिनों का होता है तो कोई इकतीस का होता है, लेकिन फरवरी का जो महीना होता है वो अट्ठाईस का होता है, या फिर जो चार साल के बाद में जब ये होता है, चार साल के बाद में उनतीस का होता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर भी समुच्चय का जो घटक आएगा वो एक फरवरी का महीना आएगा, इसका मतलब ये भी रिक्त नहीं है। उसके बाद में डी वाला जो ऑप्शन है, मैंने जो संख्या रेखा के आधार पर बताया कि माइनस वन से छोटा शून्य है और एक से छोटा क्या है, शून्य ही है, तो यहाँ पर भी जो धनु को सॉरी समुच्चय जो बनेगा वो शून्य एक घटक उसमें मौजूद होगा, इसलिए ये भी रिक्त नहीं होगा। तो इसका मतलब ऑप्शन ए वाला जो आंसर है वो हमारा सही विकल्प है और हम इसको सही करेंगे, ठीक है।
Yes sir, thank you sir.
Okay welcome sir. और किसी को कोई सवाल?
हाँ एक मिनट सर। संतोष सिंह, प्रियंका,
हाँ सर।
हाँ पूछ लो बेटा।
ओके सर।
हाँ बोलिए प्रियंका।
सर सेकंड प्रश्न संग्रह का सेकंड वाला बताइए ना।
प्रश्न क्रमांक सेकंड का,
सेकंड वाला।
सेकंड का सेकंड वाला,
Yes sir.
ओके ठीक, ओके ठीक है। अभी यहाँ पे प्रश्न क्रमांक दूसरे का जो दूसरा है वो प्रश्न लिखा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय एन कैपिटल एन लिखा हुआ है, फिर ऐसा जो चिन्ह दिया गया है वो प्रतिच्छेदन का है और डब्लू लिखा है, मतलब एन का मतलब होता है नेचुरल संख्या और डब्लू का मतलब होता है होल नंबर। तो नेचुरल संख्या को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या या प्राकृत संख्या, ठीक है।
Sir.
और डब्लू को यानी कि पूर्ण होल नंबर को हम क्या कहते हैं हिंदी में, पूर्ण संख्या, ठीक है। तो ये दोनों में समाविष्ट जो घटक है वो दोनों में जो अभी प्रतिच्छेदन के लिए हमारे हमारी जो कंडीशन है वो क्या है कि दोनों समुच्चयों में जो सामान्य घटक है, यानी समान घटक है, जैसे कि नेचुरल में जीरो नहीं होता है और पूर्ण में जीरो होता है, लेकिन नेचुरल में वन टू थ्री फोर अनंत तक के होता है और पूर्ण में भी वन टू थ्री फोर अनंत तक के होता है। और इसीलिए जो शून्य है उसको छोड़कर जो भी समुच्चय यहाँ पर ऑप्शन के रूप में दिया गया है, ऑप्शन ए में वन टू थ्री, उस ऑप्शन को हम सही विकल्प विकल्प के रूप में हम चुनेंगे, ठीक है। प्रियंका क्लियर हुआ डाउट? हेलो हेलो प्रियंका, आवाज आ रही है मेरी?
जी सर, आ रही है आवाज आपकी।
हाँ सर, और कोई सवाल किसी बच्चे से?
गोविंद पूछ बेटा।
सर उसका स्क्रीनशॉट लेने का है।
किसका स्क्रीनशॉट लेना है?
जो आपने पढ़ा है ना वो।
हाँ स्क्रीनशॉट सर आप <laughs> इसका सॉल्यूशन बताइए। हेलो पाटिल सर।
जी सर।
हाँ वो स्क्रीनशॉट के बारे में बात कर रही है, तो आप उनका थोड़ा क्लियर कीजिए ना।
आ, ठीक है। आ, ब-, आ, बेटा यो, ये सब है ना यूट्यूब पे आपको लाइव, आ, मतलब यूट्यूब पे आपको ये वीडियो पूरा मिल जाएगा, आप तब ले लेना उससे।
ठीक है बेटा।
हेलो sir.
आ, माइक है उसका। आ, आकृति पूछ लो बेटा, क्या पूछना है आपको।
हेलो,
हेलो सर।
हाँ
सर वो जो आपने स्टार्टिंग में पढ़ाया था ना, वो बताइए ना।
आप प्रश्न क्रमांक बोलिए ना, मैं फिर बताता हूँ। एक सेकेंड।
वो 1.4 का।
1.4 म्हणजे प्रश्न क्रमांक पहले का चौथा आप बोल रही हैं। हेलो, अभी जो मैं प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह पढ़ा रहा हूँ ना बेटा, आ, उस पर से आप पूछिए ना।
हाँ यार, हेलो सर। और, और सर 2.1 बताइए।
आवाज नहीं आ रही है बेटा बराबर, पूछिए।
सर 2.1 बताइए, 2.1।
दूसरे का पहला। हेलो,
यस सर, दूसरे का पहला बताइए ना।
अच्छा, म्हणजे प्रकीर्ण प्रश्न संग्रह के दूसरे का पहला, ये तो मैं एक्सप्लेन किया ना बेटा अभी।
यस।
ये निम्नलिखित में से कौन सा समूह समुच्चय है, तो यहाँ पे इंद्रधनु पहला ऑप्शन जो दिया गया है इंद्रधनुष के रंगों का समुच्चय। अब सबको पता है कि इंद्रधनुष के सात रंग होते हैं, उन सात रंगों को अपन क्या कर सकते हैं, घटक के रूप में लिख सकते हैं, फिक्स्ड है, उसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, उसको परिभाषित कर सकते हैं, स्पष्ट रूप से बता सकते हैं। बट विद्यालय प्रांगण के ऊंचे वृक्ष, इसको यानी कौन कौन से वृक्ष ऊंचे हैं ये एक्सप्लेन नहीं किया गया है, बताया नहीं गया है, तो बी वाला ऑप्शन नहीं आएगा। और सी वाला ऑप्शन लिखा गया है गांव के धनाढ्य लोग, कौन कौन से धनी लोग हैं, अमीर लोग हैं, उसके भी बारे में नहीं बताया गया है। पुस्तक में दिए गए सरल प्रश्न, आपको अभी सब समझो नौवीं के क्लास में बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, तो किसी को गणित जिसको कठिन लगता हो वो जरूरी नहीं है कि अगले स्टूडेंट्स को वो अ, कठिन ही लगे, उसको सरल हो सकता है, या जिसको सरल लगता है वो उसके लिए कठिन हो सकता है। तो यानी यहाँ पर भी ये स्पष्ट नहीं होता है, जबकि हमारा जो सवाल है दूसरे का पहले का कि निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय, मुझे कौन सा समूह समुच्चय है, तो यहाँ पे पहला वाला जो ऑप्शन है ना ए, हम उसको सही विकल्प के रूप में चुनेंगे। ठीक है, ठीक है बेटा, क्लियर हुआ doubt?
Okay sir, thank you sir. Yes sir, thank you sir.
Okay, welcome. Okay
आ, sir समय हो गया है, आप एंड कर दीजिए।
okay okay okay, thank you very much बच्चों, thank you very much sir.
Thank you sir.